Hello friends, ViNi's Kitchen and Vlogs में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ये instant rava Appam. तो देखिए मैंने इसके साथ बनाई है ग्रीन चटनी और हमारे अप्पम देखिए बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बने हैं। तो ये ग्रीन वाली चटनी जो है ये है पुदीना और दही वाली चटनी, धनिया के साथ बनती है। तो चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने लिया है रवा सूजी नॉर्मल जो हमारी होती है वो, तो ये लिया है मैंने दो कटोरी और आधा कटोरी लिया है दही। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ये आधा किलो का जो है वो पैकेट पड़ा था रवे का, तो पूरा मतलब कटोरी इतनी बड़ी है कि 250 ग्राम एक कटोरी में बैठ जाता है। तो मैंने कंप्लीट आधा किलो रवा लिया है और 200 ग्राम लिया है दही। दही हमें बहुत ही कम लेना है, 200 ग्राम से भी थोड़ा सा कम है तो चलेगा। तो सिर्फ मैंने आधी जो बाउल था मैंने उतना दही मिक्स किया है और थोड़ा सा पानी ऐड किया है एक कप। और इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट हम नमक जो है आप स्वादानुसार कीजिए कितना लगता है, उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, ये इंस्टेंट अप्पे ब्रेकफास्ट के लिए मैं अभी मॉर्निंग टाइम में बना रही हूँ स्कूल के टिफ़िन के लिए। ओके, तो नमक ऐड किया है, बारीक कटा टमाटर, एक प्याज और धनिया ऐड कर देना है इसमें, और इसमें एक तड़का भी लगेगा। इसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे और नमक आप बाद में भी चेक कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी भी हम ऐड करेंगे इसकी थिकनेस देख के। तो इसको मैं पहले अच्छे से मिक्स करती हूँ और इसको अभी हमें तड़का ऐड कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है करी पत्ते, मैंने जो छोटे-छोटे इसमें कट किए हैं, ज़्यादा बड़े हैं तो पूरे हमारे तड़के में नहीं जाएंगे। देखिए तेल और राई गरम किया है मैंने, मस्टर्ड सीड्स, और उसमें ऐड किया है करी पत्ते। इतना ही शौक है। अभी ब्रेकफास्ट का मतलब सुबह टिफ़िन का टाइम है तो मैं बहुत ही जल्दी जल्दी बना रही हूँ, तो बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटे में हमारे अप्पम टिफ़िन में रेडी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको मिक्स करके 15 मिनट्स रखना है, रवा फूल जाता है। तो देखिए 15 मिनट्स के बाद मैंने ऐड किया था इसमें एक इनो का पैकेट और थोड़ा सा पानी। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे काफ़ी अच्छे से, और पानी अभी आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इसका बैटर आप देखिए इतना ही ठीक होता है अप्पम का। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देना है हल्के हाथ से। तो फ्रेंड्स, हमारा जो ये बैटर है अच्छे से अभी रेडी है हम अप्पम बनाने के लिए। तो देखिए मैंने पैन गरम कर लिया है अप्पम का और उस पर ऐड किया है तेल। तेल थोड़ा थोड़ा लगाया है फ्रेंड्स। तब तक तेल गरम हो जाता है, तब तक आप प्लीज़ मेरा चैनल पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिए। तो फ्रेंड्स, हमारा तेल जो है अच्छे से गर्म हो गया है। अभी मैंने क्या किया है, साइड के जितने भी अप्पम के जो ट्रे के कॉर्नर है तो साइड से डालना शुरू किया है, क्योंकि क्या होता है बीच के जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं कभी-कभी, तो उसमें मैं लास्ट में ऐड कर देती हूँ। तो अभी फटाफट से पूरे ट्रे मैंने ऐड किया है अप्पम। सिर्फ एक एक टेबल स्पून ही बैटर बैठता है और काफ़ी बड़े बड़े अप्पम हो जाते हैं। थोड़ा सा कम ज़्यादा हो किसी में तो आप ऐड कर सकते हो। तो देखिए ये अच्छे से फूल गए और उसके कॉर्नर जो है वो छूट गई है आराम से। तो आप इसको मीडियम टू लो हाई पे आ, पका सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये जलेंगे और अच्छे से पकेंगे नहीं। तो मीडियम आंच पे पकाइए, सिर्फ तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। तो मैंने अभी आँच कम कर दी है, मीडियम कर दी है, not come, but अभी हम इसको टर्न करेंगे। तो देखिए उसकी जो कॉर्नर है अच्छे से छूट गई है और मैंने इसको स्पून की मदद से बहुत ही अच्छे से इसको टर्न करके उसकी जो कॉर्नर है वो अंदर दबानी है ताकि हमारा अप्पम काफ़ी गोल बन जाए। थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है मीडियम आंच पे। अभी फिर दो मिनट रखेंगे। हमारा पूरा ट्रे जो है ये चार से पाँच मिनट के अंदर रेडी हो जाता है। तो हल्के हल्के हाथ से मैंने इसको देखिए हिलाया था, तो ये कलर आ जाना चाहिए अच्छे से। तो हमारे अप्पम अभी रेडी है, तो इसको निकालेंगे हम ट्रे में।
दूसरे भी अप्पम मैं जल्दी से इसमें बना दूंगी। ट्रे को थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे हमारा नेक्स्ट ट्रे। तो फ्रेंड्स मैंने पहले भी एक अप्पम रेसिपी शेयर की है हेल्दी अप्पम वाला, तो उसमें इसके साथ मैंने नारियल की चटनी बनाई थी जो साउथ इंडियन स्टाइल में हम खाते हैं। तो फ्रेंड्स उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो आ, मैंने अभी आ, ग्रीन वाली चटनी बनाई है, ये भी मेरे बच्चों को बहुत पसंद। ये स्टार्ट कर देते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा।
तो फ्रेंड्स अभी बनाएंगे हम चटनी। तो एक्चुअली चटनी जो है मैंने जब भी अप्पम रेस्ट करने के लिए अप्पम का बैटर बनाया था तभी बनाई थी। तो देखिए एक कट आधा कटोरी मैंने दही लिया है, पुदीना धनिया लिया है। धनिया काफ़ी सारा चाहिए हमें और पुदीने से थोड़ा सा ज़्यादा। और देखिए मिर्चें लिए चार से पाँच, दो मैंने लिया है लहसुन और आधा इंच अदरक लिया है और जीरा लिया है।
आधा नींबू लिया है,
नींबू हम थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, ओके। तो सबसे पहले ऐड करेंगे इसमें पुदीना और हमारा धनिया, मिर्चें सब ये ऐड कर देना है, लहसुन, अदरक और ज़ीरा। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा नमक स्वादानुसार, और नमक के बाद हम ऐड करेंगे इसमें दही भी, ओके। तो मैंने पहले दही ऐड कर दिया है इसमें, थोड़ा सा नमक, नमक आप बाद में भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसको लगाएंगे ढक्कन और मिक्सी में पीस लेंगे एकदम फाइन। तो देखिए हमारी चटनी ऑलमोस्ट रेडी है। अभी इसमें सिर्फ हम एक बाउल में निकालना है। बहुत ही टेस्टी बनती है। ये हम बनाते हैं पनीर टिक्का और चिकन टिक्का के साथ। यूजुअली नॉनवेज रेसिपीज़ के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। तो हमारे घर में नॉनवेज के साथ ही ज़्यादा बनती है। तो अभी इसमें ऐड करेंगे नींबू। इसमें फ्रेंड्स हमने पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया, ये पूरा दही का ही है जो पानी है। और थोड़ा ज़्यादा तीखा बन गया हो तो आप इसमें दही ऐड करके अच्छे से फेंट के ये चटनी बन जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे अप्पम और चटनी रेडी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, thanks for watching.